सभी स्टूडेंट का स्वागत है। तो हमारे पास में आज व्यापम वर्ग तीन पाँच मार्च शिफ्ट फ़र्स्ट के सभी के सभी क्वेश्चन उपलब्ध हैं। तो देखें आप सभी कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं बाल विकास, पर्यावरण और हिंदी के। तो देखें स्टूडेंट, रस से क्वेश्चन आए हुए हैं, दो या तीन क्वेश्चन, छंद से क्वेश्चन आए हुए हैं, पर्यायवाची आप लोगों से दो या तीन पूछे गए हैं, हिंदी के मुहावरे में प्रयोग भी पूछा गया है प्यारे बच्चों। और एक रस देख लो, एक अचंबा देखा रे भाई ठाड़ा सिंह चरावे गाय, तो इसमें है अद्भुत रस है। कौन सा है प्यारे बच्चों? अद्भुत रस है। अब देख लें आप लोग, ये कुछ क्वेश्चन है पर्यावरण के, बहुत ही धमाकेदार क्वेश्चन है कि किस वर्णक की उपस्थिति के कारण पौधे होते हैं हरे। तो बताएँ प्यारे बच्चे, क्लोरोफिल होता है। क्या होता है? क्लोरोफिल। रेड डाटा बुक कैसे संबंधित है? तो विलुप्त के करीब जो जीव हैं उससे संबंधित है रेड डाटा बुक। उसके बाद में है एम एस स्वामीनाथन, एक कौन थे? कृषि वैज्ञानिक थे। एम एस स्वामीनाथन कृषि वैज्ञानिक थे। अब देख लें आप लोग, देखो अगला क्वेश्चन पर्यावरण का क्या है? पेड़ों की कटाई घटाती है। क्या घटाती है? वर्षा। जो आजकल कम वर्षा हो रही है वह पेड़ों की कटाई के कारण हो रही है। ठीक है बच्चों, भागीरथी नदी का उद्गम स्थल है, क्या है? गंगोत्री ग्लेशियर है। कौन सा है प्यारे बच्चों? गंगोत्री ग्लेशियर। अब देख लें आप लोग, ओजोन परत से संबंधित क्वेश्चन का हमें पता चला है कि ओजोन परत की मोटाई नापने की जो इकाई है ना, वह इकाई है डॉप्सन इकाई है। कौन सी है? डॉप्सन इकाई है प्यारे बच्चों। और इसके बाद में देखो इसरो, बिल्कुल अंतरिक्ष से संबंधित क्वेश्चन भी आए हुए हैं आप लोगों के एग्जाम में, बिल्कुल अंतरिक्ष से संबंधित। ठीक है ना बच्चों। अब देखेंगे आप लोग अगला क्वेश्चन, चिपको आंदोलन की जनक गौरा देवी द्वारा चिपको आंदोलन किस गांव से प्रारंभ किया गया था? अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है और यह क्वेश्चन भी आया हुआ है। तो रेडी गांव है, तो रेडी गांव कहाँ पे है? तो रेडी गांव है उत्तराखंड में है। कहाँ पे है? उत्तराखंड में। तो यह क्वेश्चन कई शिफ्ट में पूछे जाने के चांस हैं बेटा। जो रेडी गांव है ना, वह उत्तराखंड में स्थित है। अब देख लें आप लोग, विटामिन से संबंधित क्वेश्चन आया हुआ है कि विटामिन की कमी से घाव से रक्त का बहना नहीं रुकता, तो विटामिन के होता है। कौन सा होता है? विटामिन होता है के। इसके बाद में प्यारे बच्चों देखो, प्राथमिक समाजीकरण क्या है? तो शुरुआती आयु में परिवार एवं मित्रों से सीखना प्राथमिक समाजीकरण का एक हिस्सा है। क्या है? शुरुआती आयु में परिवार एवं मित्रों से सीखना। अब देख लें सभी स्टूडेंट, चंद्र ग्रहण होता है पृथ्वी, सूर्य एवं चंद्रमा के बीच होता है। चंद्र ग्रहण कब होता है? पृथ्वी, सूर्य एवं चंद्रमा के बीच में होता है चंद्र ग्रहण। अब देख लो राष्ट्रीय पशु, तो राष्ट्रीय पशु है बाघ है हम लोगों का, हम लोगों के प्यारे भारत देश का राष्ट्रीय पशु है बाघ है बाघ। कौन सा है प्यारे बच्चों? बाघ है। पृथ्वी पर ऊर्जा का बिल्कुल चरम स्रोत है, तो इस प्रकार से यह क्वेश्चन पूछा गया है, पृथ्वी पर ऊर्जा का चरम स्रोत है, ठीक है। प्रक्रिया जिसके द्वारा पौधे प्रजनन करते हैं क्या कहलाती है? परागण कहलाती है। क्या कहलाती है? परागण। और फ़ारेनहाइट, बिल्कुल फ़ारेनहाइट पैमाने पर पानी का क्वथनांक फ़ारेनहाइट में ही पूछा है, तो 212 डिग्री फ़ारेनहाइट है। क्या है स्टूडेंट? 212 डिग्री फ़ारेनहाइट, जो कि अति महत्वपूर्ण है। एक और हमें हिंदी के क्वेश्चन का पता चला है, देखो मिश्र वाक्य से आया हुआ क्वेश्चन है। क्या है बच्चों? हिंदी में मिश्र वाक्य, बिल्कुल। तो मिश्र वाक्य से कौन सा क्वेश्चन आया हुआ है, तो ध्यान रखें मिश्र वाक्य और संयुक्त वाक्य, हिंदी का क्वेश्चन बता रहा हूँ, इससे क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है बच्चों। तो इन चीज़ों को भी ध्यान रखना है सभी स्टूडेंट को। कौन सी प्राकृतिक आपदा नहीं है? क्या है बच्चों, कौन सी प्राकृतिक आपदा नहीं है? बता दें आप लोग मेरे को कि इसका कौन सा है, बताएं सभी स्टूडेंट। तो कौन सी प्राकृतिक आपदा नहीं है? तो शॉर्ट सर्किट से लगी आग, इस प्रकार का कोई विकल्प था तो शॉर्ट सर्किट से लगी आग क्या नहीं है? प्राकृतिक आपदा नहीं है। और सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन आया हुआ है कि विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, तो यह पाँच जून को मनाया जाता है। और इस शिफ्ट में एक और क्वेश्चन का पता चला है हमें कि रेशम की रासायनिक प्रकृति है तो प्रोटीन है। कौन सी है प्यारे बच्चों? प्रोटीन है। इसमें पर्यावरण की पेडागोजी, बाल विकास की पर पेडागोजी, सबके सब क्वेश्चन इसमें मौजूद हैं, ठीक है स्टूडेंट। इन चीज़ों को रखें आप लोग ध्यान, मैथ्स के भी हैं, हिंदी के भी हैं, सभी क्वेश्चन इस वीडियो में उपलब्ध है। हमें पचास के पचास क्वेश्चन पता चले हैं और आप लोगों के लिए अभी रेगुलर क्लास चलने लग जाएंगी, बिल्कुल शानदार वही क्वेश्चन कराएंगे जो बार बार पूछे जा रहे हैं। लाइकेन किस प्रकार के प्रदूषण के प्राकृतिक हैं सूचक, बताना स्टूडेंट, तो वायु प्रदूषण के हैं। लाइकेन किस प्रकार के प्रदूषण के प्राकृतिक सूचक हैं, तो वायु प्रदूषण के हैं सूचक। पौधे का प्रजनन अंग है तो फूल है। पौधे का प्रजनन अंग क्या है स्टूडेंट? फूल है। भैंस एवं बगुला के बीच संबंध क्या है? कितना शानदार क्वेश्चन है कि भैंस एवं बगुला के बीच में संबंध है, सहजीवी संबंध है। क्या है? सहजीवी संबंध है, ठीक है ना। अब देख लो कनक, कनक के पर्यायवाची शब्द पूछे हैं हिंदी में, तो बिल्कुल कनक का गेहूं होता है। क्या होता है? गेहूं, धतूरा, सोना, बिल्कुल इस प्रकार के होते हैं। और नागकेश्वर क्या होता है? नागकेशर। और केले की एक जाति होती है, क्या होती है? बिल्कुल केले की एक जाति होती है, ठीक है। इस चीज़ को रखना स्टूडेंट ध्यान। अब देख लो भैंस एवं बगुला के बीच संबंध है, सहजीवी संबंध है। अब देखें सभी बच्चे अगला क्वेश्चन का पता चला है बाल विकास का, तो देख लें बाल विकास का अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है यह। देखें कि अधिगम प्रक्रिया है तो विवेकपूर्ण है, अधिगम से संबंधित क्वेश्चन आया हुआ है प्यारे बच्चों, काय से? अधिगम से संबंधित, तो अति महत्वपूर्ण चीज़ है यह, इस चीज़ का ध्यान रखें। समूह विधियों द्वारा सीखने का उदाहरण है, कौन सा है? देखो इस प्रकार के विकल्प थे तो बच्चों के द्वारा सबके सब क्वेश्चन भेजे गए हैं और हम लोगों ने परीक्षा सेंटर से लाइव review लिया है, तो उसमें भी कुछ क्वेश्चन हमें पता चले हैं और कुछ स्टूडेंट ने डायरेक्ट हमें भेजे हैं। तो देखें इस प्रकार का विकल्प था कि समूह विधियों द्वारा सीखने का उदाहरण वाद विवाद विधि, कार्यशाली विधि है, विचार गोष्ठी विधि है, ये सभी। तो इसका सही आंसर है ये सभी। क्या है बच्चों? ये सभी। अब देख लें स्टूडेंट, अधिगम का निष्पादन है, अभिवृत्ति है, ज्ञान है, कौशल है, उपरोक्त सभी। तो इसमें जो विकल्प है ना स्टूडेंट, तो उपरोक्त सभी है, तो अधिगम का निष्पादन उपरोक्त सभी है। अब देखें अगला क्वेश्चन पता चला है हमें नवीन ज्ञान की प्राप्ति होती है, अनुभव एवं नवीन अर्थ खोजने से होती है नवीन ज्ञान की प्राप्ति। पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के चार चरणों में कौन सा सम्मिलित नहीं है? तो उत्तर क्या है? संक्रियात्मक अवस्था है। क्या है? संक्रियात्मक अवस्था है। क्रोध व भय प्रकार है। काय का प्रकार है? संवेग का प्रकार है क्रोध व भय। देखो स्टूडेंट कितना ऐसा क्वेश्चन आया है कि क्रोध व भय प्रकार है, तो संवेग का प्रकार है। अब अगले क्वेश्चन क्या कौन सा पता चला है? वह कारक जो अधिगम को प्रभावित नहीं करता, तो वर्ष का माह, वर्ष का माह प्रभावित नहीं करता। अब देखो जो इच्छा के अधीन हो, बिल्कुल अनेक शब्दों के एक शब्द हिंदी का, जो इच्छा के अधीन हो बिल्कुल इच्छाधीन होता है। इच्छाधीन क्या होता है? इच्छाधीन होता है। तो ऐसे भी क्वेश्चन आए हुए हैं। बिल्कुल कविता, बिल्कुल कविता करने वाली स्त्री मतलब कौन होती है? देखो कविता करने वाली स्त्री तो यह होती है कवयित्री। बिल्कुल अनेक शब्दों के हैं एक शब्द। सीखना क्या है? तो प्राण मात्र के व्यवहार में सुधार लाने के लिए सीखना है। क्या है? प्राण मात्र के व्यवहार में सुधार लाने के लिए। अब प्रेरणा वर्णित होती है भावात्मक जागृति द्वारा। अब प्रेरणा वर्णित होती है भावात्मक जागृति द्वारा वर्णित होती है। व्यक्तित्व समायोजन की प्रत्यक्ष विधि कौन सी है? बाधा निराकरण है। कौन सी है स्टूडेंट? बाधा निराकरण। अंगूर खट्टे हैं, काय का उदाहरण है? युक्तिकरण का उदाहरण है। अंगूर खट्टे हैं, युक्तिकरण का उदाहरण है।
बच्चे जैसा व्यवहार करना एक उदाहरण है प्रतिगमन का। देखो, प्रतिगमन से युक्तिकरण बिल्कुल इससे आए हैं। बच्चे जैसा व्यवहार करना एक उदाहरण होता है प्रतिगमन का। तो आज की शिफ्ट में यह क्वेश्चन शानदार पूछे गए हैं। बिल्कुल लाइव रिव्यू के आधार पर बच्चों ने बिल्कुल हमें बताया था, तो लाइव रिव्यू लिया था, उसके आधार पर क्वेश्चन है सबके सब। वहाँ पे सभी स्टूडेंट ने हमें ये क्वेश्चन बताए थे। तो परामर्श का उद्देश्य क्या है? तो बच्चे को समझना, बच्चे की कमियों का कारण पता करना, बच्चे के समायोजन में सहायता प्रदान करना, उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर है उपरोक्त सभी। देखो, परामर्श का उद्देश्य है बच्चे को समझना, बच्चे की कमियों का कारण पता करना, बच्चे के समायोजन में सहायता प्राप्त करना। किशोरों में द्वंद्व उभरने का मुख्य कारण क्या है? तो अवसरों की प्रतिकूलता है। क्या है स्टूडेंट? अवसरों की प्रतिकूलता। अब देख लें आप लोग अगला कि शिक्षक की सबसे मुख्य जिम्मेदारी है। क्या है शिक्षक की सबसे मुख्य जिम्मेदारी? विद्यार्थियों की विभिन्न अधिगम शैलियों के अनुसार सीखने के मौके उपलब्ध कराना शिक्षक की सबसे मुख्य जिम्मेदारी है। तो यह आज की क्लास के, आज के पेपर में जो जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वह क्वेश्चन थे प्यारे बच्चों, तो आप लोगों को रखना है ध्यान। अब देख लें एक और क्वेश्चन पूछा है। देखो मैं बता रहा हूँ अभी, प्रातः नभ था तो अलंकार है। देखो प्रातः नभ था बहुत, यह क्वेश्चन पूछा, नीला, बिल्कुल बहुत नीला शंख जैसे, बिल्कुल इसमें अलंकार बताना है। क्या बताना है? इसमें बताना है अलंकार। तो कौन सा अलंकार है? देखें आप लोग, बिल्कुल यह क्वेश्चन पूछा गया है। तो उपमा अलंकार है इसमें। कौन सा अलंकार है? उपमा अलंकार है इसमें, ठीक है ना। तो यह क्वेश्चन आया हुआ है, तो इस प्रकार के हमें पता चले हैं। तो अलंकार का भी क्वेश्चन हम लोगों ने बता दिया। तो सभी बच्चे ध्यान रखें, ये अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे सबके सब जो आज के पेपर में पूछे गए हैं। तो ध्यान रखें सभी स्टूडेंट हमारी क्लास को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा करें शेयर। मैं हूं नरेंद्र धाकड़, जो आप लोगों को अभी लाइव रिव्यू के आधार पर क्वेश्चन बता रहा हूं, ठीक है ना बच्चों। सभी स्टूडेंट को लाइक और शेयर करना है वीडियो को। जय हिंद, जय भारत, जय महाकाल।